जय श्री महाकाल। आदेश। मैं Chandra Nath Aghori आप सभी का अपने YouTube channel Chandra Nath Aghori Shiv Shakti Tantra Mantra Kendra में स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोगों के लिए एक और साधना लेकर आया हूं और ये साधना भी नवरात्रि स्पेशल है। और सभी साधकों से कहना चाहूंगा, जिसे जिसे करनी है वो बिल्कुल तैयार हो जाए, रेडी हो जाए, क्योंकि साधना अभी आप सब जानते हैं, क्योंकि मैंने दो वीडियो उसके विषय में अपलोड कर चुका हूं, एक एक दिवसीय और एक इक्कीस दिवसीय। अब ये जो मैं साधना दे रहा हूं ये नवरात्रि में करनी है आपको, नौ दिन में सवा लाख का अनुष्ठान करना है। साधना है आपकी निरूपा गंधर्व कन्या। और अभी एक दिवसीय साधना जिन लोगों को कराई उनका काफी अच्छे अनुभव रहे हैं। सभी तो कामयाब नहीं हुए हैं, कुछ बोलते हैं कि हमें अनुभव हुए, प्रत्यक्ष नहीं हुई, और कुछ को बहुत अच्छे अच्छे अनुभव हुए। ये सब साधक की पात्रता के ऊपर होता है। तो फिलहाल जिनकी सफल हुई है उन लोगों के अनुभव भी लेके आऊंगा आप लोगों के बीच। तो अब ये जो निरूपा गंधर्व कन्या है, इनके विषय में सब लोग जानते ही हैं आप कि इतनी उच्च कोटि की साधना है कि मैं जितनी इनके विषय में तारीफ करूं इतनी कमी कम है, क्योंकि निरूपा गंधर्व कन्या अपने आप में एक रहस्यमय शक्ति है। पहली बात तो ये आपको कहीं मिलेंगी नहीं, ना ही इनका आपने कहीं जिक्र सुना होगा और ना ही ये किताबी है। मैं पहले ही बता चुका हूं, ये स्वयं हमारी खोज है। तो ये निरूपा गंधर्व कन्या, अब इनके तत्व और उखड़ के आ रहे हैं। इनकी जो क्षमता है वो बहुत विकसित, मतलब हमारी समझ से भी परे है। परे इसलिए है कि जितना इनकी इनके विषय में हम शोध कर रहे हैं, गहराई से जा रहे हैं, इतने ही अच्छे और भी चमत्कार, यानी चम ये कहिए कि चौंकाने वाले अनुभव आ रहे हैं, चौंकाने वाले तत्व आ रहे हैं कि ये क्या क्या कार्य कर सकती है। इनके कार्य करने की क्षमता ऐसे समझ लीजिए कि जो जिन वगैरह होते हैं ना, तो इनके सामने कुछ भी नहीं है, बहुत पावरफुल है ये।
मैंने अभी आपको लोगों को पिछली वीडियो में एक दिवस से जो साधना दी थी होली पर, गंधर्व कन्या, निरूपा गंधर्व कन्या, उसमें बताया था कि जमीनी मामले में बहुत अच्छा आ, हमने इनका प्रैक्टिकल किया, हमने तो नहीं किया लेकिन एक साधक हैं जिन्हें हम ये साधना कराई थी पहले भी, तो जो कि दिल्ली से बिलोंग करते हैं, मैंने बताया था मनोज नाम के, उन्होंने एक जो जमीनी से जमीनी मामले से जुड़ा एक काम लिया प्रैक्टिकल के लिए, ज्यादा तो नहीं बोलूंगा, वो सफल हो गया उनका। खैर हम तो इन पचेड़ों में नहीं पड़ते हैं, हमें फालतू की जो पब्लिसिटी नहीं चाहिए। और दूसरी बात कि गैर कानूनी काम हम कोई नहीं करते हैं, जो भी काम करते हैं कानून के दायरे में। तो और बहुत अच्छे रिजल्ट आ रहे हैं इनके। कहने का मतलब है कि कहीं कल्प साधनी से ज्यादा अच्छी भूत भविष्य की जानकारी दे रही है। और इनका कोई भी, कहते हैं ना साइड इफेक्ट, इनका कोई भी दुष्ट परिणाम नहीं है, दुष्ट प्रभाव नहीं है। इस साधना को मैरिड व्यक्ति कर सकता है, अनमैरिड कर सकता है और साधक कर सकता है, साधिका भी, किसी भी उम्र का साधक, किसी भी उम्र की साधिका। और इतने सौम्य रूप वाली साधना है कि इतने सौम्य रूप वाली साधना है कि जितनी मैं तारीफ करूं इतनी कमी कम है। कम इसलिए है क्योंकि जितना इनके बारे में गहराई से हम सोच रहे हैं, समझ रहे हैं, जितना इनके बारे में शोध कर रहे हैं, उतनी ही चौंकाने वाली बातें इनकी निकल के आ रही हैं कि क्या क्या कार्य कर सकती है। कहीं की भी खबर ले आएंगी मिनटों में। हमने कुछ और शक्तियों से, जो हमारे पास और शक्तियां हैं उनके मुकाबले इनकी कार्य क्षमता ज्यादा है और क्षमता ज्यादा है और कैपेसिटी भी ज्यादा है कार्य करने की। और इन्हें एक बार सिद्ध करने के बाद में ये नहीं कि ये दो वो दो अटरम सटरम कुछ देने की जरूरत नहीं होती। बस इनका जो भोग होता है, प्रसाद होता है, वही मन किया दे दीजिए, पूर्णिमा पे रख लीजिए या साल में एक दो बार बस। बाकी इनका रिचार्ज, यानी कि व्यक्ति को रिचार्ज यानी जाप नहीं छोड़ना चाहिए, जैसा उसका समय लगे ग्यारह माला, इक्कीस माला, इक्यावन माला, वैसे जाप करता रहना चाहिए। कहने का मतलब है कि किसी भी चीज की एनर्जी खत्म, जब इस्तेमाल करोगे तो एनर्जी खत्म हो जाती है, तो वो चीज हमें एक्टिव करने के लिए रिचार्ज करनी पड़ती है। जैसे हमारी बॉडी है, हम मेहनत करेंगे तो उसके, तो मेहनत करेंगे हमारी एनर्जी वेस्ट होगी, एनर्जी वेस्ट होगी तो हमें उसके लिए फिर अच्छा खान पीन करना पड़ेगा। अब फोन ही ले लीजिए, हमें ये सुबह से सुबह को भरते हैं, शाम तक डाउन हो जाता है, क्योंकि इसकी कैपेसिटी सुबह से शाम तक चलने की है। और ठीक उसी प्रकार शक्तियां होती हैं। शक्ति तो अपना कार्य करती है, लेकिन व्यक्ति के अंदर जो ऊर्जा होती है वो कम हो जाती है, उसका लेवल कम हो जाता है। जितना काम लोगे इतना लेवल गिरेगा। तो उस लेवल को बढ़ाने के लिए आपको अपने अंदर ऊर्जा का संचार करना जरूरी है। सारा खेल ऊर्जा का होता है, सब आपके जाप पे डिपेंड करता है। शक्ति आपकी ऊर्जा से जुड़ती है, ना कि आपसे। शक्ति जो ऊर्जा का मतलब ऐसे समझ लीजिए जैसे फोन है, ये छोटा सा फोन है, लेकिन आप कहीं से भी हमें कॉल करते हैं, मुंबई, पंजाब, महाराष्ट्र, यहां तक कि देश विदेश से कॉल करते हैं आप लोग, फिर भी ये तरंगे पकड़ता है। तरंगे पकड़ने के बाद में तरंगे पकड़ने के बाद में ये हमसे बात कराता है और वीडियो कॉलिंग भी कराता है, सब कुछ कराता है। ठीक उसी प्रकार सब कुछ शक्तियों का मामला है। जब फोन इतने फोन के अंदर इतनी कैपेसिटी हो सकती है, सपोज कीजिए कि फोन जब आ, हमें वीडियो कॉलिंग पे बैठे, कोई विदेश बैठा है व्यक्ति, कोई फॉरेन कंट्री में बैठा है और उसकी हम वो हमें फेस टू फेस बैठ के बात कर सकता है लाइव, तो शक्ति क्यों नहीं लाइव आ सकती? वो हमारी कल्पना के ऊपर, भावना के ऊपर, हमारे भाव के ऊपर और हमारी मेहनत के ऊपर डिपेंड करता है और हमारा मनोबल। कहते हैं कि जो व्यक्ति धुन का पक्का होता है ना, वो मंजिल को पा ही लेता है। जिस व्यक्ति की सोच बड़ी है तो वो बड़ा जरूर करेगा एक ना एक दिन, और जिस व्यक्ति की छो, छोटी सोच है ना, तो वो छोटी में ही रह जाएगा। बड़ा नहीं सोचेगा तो बड़ा नहीं करेगा। सपना देख, कहते हैं सपने देखने का हक सबको होता है, और जो सपने देखता साकार भी वही करता है। सपनों पे कोई रोक टोक नहीं है, बड़ा देखिए, बड़ा करने की कोशिश कीजिए तभी बड़ा करोगे। जब बड़ा आ, करने की कोशिश ही नहीं करोगे तो क्या बड़ा करोगे? तो ये जो निरूपा गंधर्व कन्या है, इनके विषय में जितनी मैं तारीफ करूं, अब सभी लोग जानते हैं कि किसी का भूत भविष्य बता सकती हैं, किसी के ऊपर की negative energy हटा सकती हैं। धन के मामले में, गृहस्थ जीवन के मामले में, जो साधक इनकी साधना करता है उसके धन के जो मार्ग बनने लगते हैं। और एक जानकारी के लिए बता देता हूं कि ये हमने एक साधक को अभी जो एक दिवसीय साधना निरूपा गंधर्व कन्या कराई थी, तो उनका एक प्रॉपर्टी का आ, मामला था, यानी उनका जो पुश्तैनी मकान था, करोड़ों की संपत्ति थी, उस पे अपने ही फैमिली वालों से केस चल रहा था, शायद कोई कोर्ट में मुकदमा था। जिस रात को उन्होंने साधना लगाई, दूसरे दिन को उनका जो मुकदमा उनके पक्ष में आ गया। आप इसे इत्तेफाक भी कह सकते हैं या चमत्कार भी कह सकते हैं। उन्होंने कहा कि गुरुजी मेरे साथ तो चमत्कार हो गया, मेरी साधना तो सफल हुई, प्रत्यक्षीकरण तो नहीं हो पाया लेकिन मेरी साधना सफल हो गई। और मेरा ऐसे ऐसे बीस साल से मुकदमा था, फैमिली का मामला, आ, मेरे मुकदमा था एक मकान पे, प्रॉपर्टी पे, तो वो मेरा उसके जो रिजल्ट था वो हमारे पक्ष में आ गया, फैसला हो गया। अब वो प्रॉपर्टी हमारी हो चुकी है। उनकी बड़ी अच्छी बात है, इससे अच्छी क्या बात है। बोले इसे चमत्कार कहूं या निरूपा गंधर्व कन्या जो माता, इन्हें इनका चमत्कार हूं, कुछ भी कह सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मेहनत आपने करी तो फल भी आपको मिला। तो कहने का मतलब है कि धन के मामले में तो बहुत ही अच्छा इनका जो मामला है। बहुत जल्दी हम निरूपा गंधर्व कन्या का जो कवच है वो निकालने वाले हैं और वो आप लोगों को देंगे और वो आप लोगों को हम देंगे और उसका पहले प्रैक्टिकल करेंगे। प्रैक्टिकल निर्माण करने के बाद पहले प्रैक्टिकल करेंगे और प्रैक्टिकल करने के बाद आप लोगों को वो आप लोगों तक पहुंचाएंगे और उसका प्रभाव यहां तक कोशिश करेंगे कि उसे पहनने के बाद आप लोगों का जीवन बदल जाएगा। बहुत ही गजब का निर्माण करने की सोची है अब की बात, कुछ नया करेंगे। और नया इसलिए बता रहे हैं क्योंकि जितना हम इस शक्ति को गहराई से शोध कर रहे हैं, जितना इन, इनके बारे में जानकारी कर रहे हैं, उतनी ही चमत्कारी चीज निकल के आ रही है। बाबा महाकाल की कृपा कि हमें ये हम इनके इनकी शोध कर पाए। ठीक है, तो सभी धन से जुड़ा मामला, घर क्लेश वगैरह, भूत भविष्य वर्तमान, कोई भी negative energy हो, चाहे भूत प्रेत मसान मसान ब्रह्म राक्षस ब्रह्म राक्षस साकनी डाकनी चुड़ैल, जो भी negative energy होती है सबको हटाती है और पलक झपकते ही। कुछ नहीं करना होता है, आह्वान करना होता है, इनका प्रयोग करना ही बता देता हूं आपको। आह्वान करना होता है, आह्वान करने के बाद में किसी के विषय में जानकारी करना चाहते हैं तुरंत आपके माइंड में, अंतर मन में जवाब आएगा, हंड्रेड परसेंट सही आएगा। और दूसरी बात कि किसी के ऊपर की negative energy है वो कैसे हटाई जाएगी, खुद ऑटोमेटिक आपको मतलब अपने अंतर मन में खुद ऑटोमेटिक विचार आ जाएगा, इस प्रकार करिए, इस प्रकार ये हट जाएगी। और फिर दूसरी बात कि जल के माध्यम से, लौंगों के माध्यम से, नींबू के माध्यम से इनका उतारा भी होता है। और जो इनका भोग होता है वो तो भोग का उतारा करके और किसी निर्जन स्थान पर छोड़ आते हैं, तब भी ये काम हो जाता है। बहुत गजब की चीज है। और भी जो साधक करना चाहते हैं वो हमसे संपर्क कर सकते हैं। और ये नवरात्रि स्पेशल साधना है। अब मैं बता देता हूं इसमें करना क्या है। नौ दिन में सवा लाख का जाप करना है और ग्यारह माला से आहुति करनी है। अब कैसे करनी है कि नौ दिन में सवा लाख हर व्यक्ति नहीं कर सकता, तो अब मैं आपको उसके लिए एक सुविधा बता देता हूं। आप ये साधना सुबह शाम भी कर सकते हैं, यानी कि सत्तर माला शाम में कीजिए, सत्तर माला सुबह में कीजिए, नौ दिन में सवा लाख से ऊपर जाप हो जाएगा। छोटा सा मंत्र है, बीज मंत्र है इनका, ज्यादा बड़ा मंत्र नहीं है। तो बाकी विधान वही रहेगा आपका जो इक्कीस दिन वाला है, जो पिछली वीडियो में मैंने बताया है कि इसमें वस्त्र आपके सफेद, आसन कुशा का, माला रुद्राक्ष की, भोग में सफेद खीर, शराब, सफेद मिठाई, एक पान और लौंग। साधना काल में ब्रह्मचर्य अनिवार्य है, नॉन वेज का इस्तेमाल नहीं करना है। साधना काल में जो अनुभव हो सिवाय अपने गुरु के घी से शेयर नहीं करने। और जो दीपक रहेगा आपका घी और शराब का रहेगा। और आपका जो जो साधक घी और बिना शराब के भी चाहें तो वो साधना कर सकते हैं, जरूरी नहीं है कि शराब, वैसे भी नवरात्रि है तो साफ सुथरी साधना ज्यादा करते हैं लोग, तो जो साधक यानी शराब का इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो वो शराब नहीं रखें भोग में, जूस वगैरह रख दें और देसी घी का दीपक प्रज्वलित कर लें। दोनों विधान है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। साधना सबकी सफल होगी, ऐसा नहीं है कि साधना सफल ना हो। और माता रानी ने चाहा, माँ भगवती ने चाहा तो आप लोगों को प्रत्यक्ष दर्शन होंगे ही होंगे। तो और बाकी ग्यारहवें दिन आ, मतलब नौवें दिन, लास्ट वाले दिन आपको आहुति करनी है ग्यारह माला से। वही आपका हवन सामग्री गूगल, इलायची, लौंगे, कपूर, काली मिर्च और काले तिल, शहद, चमेली का तेल, गुलाब के फूल, घी, शराब या बिना शराब के। <coughs> आप कर सकते हैं। तो ये था विधान निरूपा गंधर्व कन्या नवरात्रि स्पेशल। पहले भी दे चुका हूं एक नथिया माई स्पेशल और माता आ, म, क्या आंसू मेहतरानी की दे, दे चुका हूं आप लोगों को। जिन लोगों को जैसी साधना करनी है वो वैसी कर सकता है। तो ये एक सौम्य रूप वाली है, सबको बता चुका हूं कि निरूपा गंधर्व कन्या जो है वो एक सौम्य रूप वाली है और 18-19 साल की युवती है और पतले से छरेरे शरीर की हैं और गुलाबी उनके वस्त्र रहते हैं। बहुत ही सौम्य रूप वाली है, कभी साधक को दुख नहीं देती है। तो ये था विधान इस, इसका। और जिस साधक को भी करनी है, मंत्र देखिए नहीं दूंगा। कुछ लोग पता नहीं कैसे कैसे कमेंट करेंगे कि गुरुजी आजकल मंत्र नहीं दे रहे हैं। तो देखिए साधना इतनी गजब की दे रहा हूं कि आपको मिलेंगी नहीं। तो इस चीज पे फोकस कीजिए कि साधना कहां से ला रहे हैं गुरुजी ढूंढ ढूंढ के। मंत्र जो संस्था के पास कॉल करेगा उसे मंत्र दे दिया जाएगा। कॉल कीजिए, मंत्र आपको दे दिया जाएगा, पूरा विधि विधान सब कुछ दिया जाएगा। तो आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और जिन लोगों को कुशा आसन या रुद्राक्ष की माला संस्कारित या किसी प्रकार की माला चाहिए तो हमारी संस्था के नंबर पर कांटेक्ट कर सकता है। नंबर हमारा वही है 9639857509। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन का बटन दबाइए और ताकि जो भी नो हम वीडियो बनाए आप तक तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। तो जब तक के लिए जय श्री महाकाल।